नमस्ते बच्चों, कक्षा नौ, विषय गणित और प्रश्नावली अपने साथ में त्रिभुज कर ली थी और आठवीं प्रश्नावली शुरू कर रहे हैं अपने चतुर्भुज। तो देखो आठ पॉइंट एक के क्वेश्चन हल करते हैं। तो आठ पॉइंट एक का पहला क्वेश्चन क्या दे रखा है कि एक चतुर्भुज के कोणों का अनुपात दे रखा है और अपने को सभी कोणों का मान ज्ञात करना है। अब अपने को पता है कि चतुर्भुज के चारों कोणों का योग कितना होता है, 360। अपने को सभी का क्या दे रखा है, अनुपात दे रखा है। तो अपने अनुपात दिया हो तो इसको किसी भी कांस्टेंट राशि से गुणा कर दे तो वह अपने को सभी वो कोण आ जाते हैं। तो देखो इसको किससे गुणा करें, कांस्टेंट राशि से देखते हैं, अपने एक्स से गुणा कर देते हैं कि सभी को एक्स से गुणा कर दो तो वो सभी अनुपात। तो अब इसको लिख सकते हैं अपने तीन एक्स, इसको लिख सकते हैं पांच एक्स, इसको नौ एक्स और इसको तेरह एक्स। तो ये सभी अपने पास क्या आ गए, मान आ गए। तो इन सभी का योग क्या होगा, तीन सौ साठ, पांच एक्स प्लस नौ एक्स प्लस तेरह एक्स इक्वल टू तीन सौ साठ। तो देखो पांच और तीन आठ और नौ सत्रह और तेरह कितने हो गए, तीस एक्स हो गए इक्वल टू तीन सौ साठ के। तो एक्स की वैल्यू निकालनी है तो तीन सौ साठ बटा में तीस, जीरो से जीरो कट गई, कितनी आ गई, बारह आ गई। अब फिर देखो जो तीन एक्स है तो वो कितना हो जाएगा, बारह तीन छत्तीस, पांच एक्स बारह पांच है साठ, बारह को नौ से करोगे एक सौ आठ और बारह को तेरह से करोगे तो आपके पास आ जाएगा एक सौ छप्पन। तो चतुर्भुज के चारों कोनों की माप अपने पास क्या आ गई, ये आ गई। कि सभी को क्या मानो, एक्स एक्स मान के, और सभी का योग कितना हो गया, तीन सौ साठ के इक्वल हो गया। अब करते हैं दूसरा क्वेश्चन कि यदि एक समांतर चतुर्भुज के विकर्ण बराबर हो तो दर्शाना है कि वह एक आयत है। तो अपने देखो बड़े समांतर चतुर्भुज बनाते हैं, समांतर चतुर्भुज बना लिया, इसने विकर्ण भी कहा है तो विकर्ण भी बनाने पड़ेंगे, विकर्ण बना लिए, क्या ले लिया, इसको नाम दे दो कोई भी, ए बी सी डी नाम दे रही हूं मैं। तो अपने को आयत दर्शाना है, आयत दर्शाने के लिए अपने को इसने विकर्ण तो बराबर कह दिए, या तो अपने आमने सामने की भुजा बराबर दर्शा दें या फिर कोण दर्शाएं कि कोई भी कोण 90 डिग्री है, भी जैसे सभी कोण या कोई कोण 90 होगा तो वो क्या होगा, आयत होगा। तो अपने देखो देखते हैं अपने कोण को लेके चलते हैं सिद्ध करने के लिए। तो अपने पहले दो त्रिभुज ले लें, जैसे कि अपने दो त्रिभुजों को सर्वांग सम सिद्ध कर दें तो फिर उसका उसके बाद देखते हैं। तो देखो पहले सर्वांग सम सिद्ध करते हैं तो भुजाएं बराबर आ जाएगी उससे, क्योंकि संगत अनुपात क्या हो जाएंगे, फिर बराबर हो जाएंगे ना। तो त्रिभुज ए बी सी और ए बी डी को लेते हैं। क्या लिया, त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज ए बी डी। इसमें जो विकर्ण है वो तो बराबर है, दे ही रखे हैं। तो विकर्ण क्या है, A C equal to B D.
दिए हुए हैं इसने A C equal to B D क्या है? दिया है। और ए बी क्या है? उभयनिष्ठ है। A B equal to A B वो क्या हो गया? उभयनिष्ठ हो गया। और ये समांतर चतुर्भुज है। तो समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएँ बराबर होती है तो बी सी बराबर क्या आ जाएगा? ए डी बी सी बराबर ए डी समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएँ सम्मुख भुजाएँ बराबर होती है। अब देखो एक बात, समांतर चतुर्भुज है, सम्मुख भुजाएँ बराबर है, आयत की भी यही है, ये तो रह गया, फिर रह गया एंगल तो अपने को एंगल ही चाहिए, अपने वो ही निकाल रहे हैं, ठीक है। समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएँ क्या होती है, बराबर होती है, तीनों होगी। तो एस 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 नियम से क्या हो गया, जो त्रिभुज है ए बी सी वो क्या हो गया, सर्वांगसम हो गया त्रिभुज ए, दोनों ही A B C A B C लिख दिया, एक लिखना था ए बी डी, त्रिभुज सर्वांगसम हो गया ए बी डी के, ठीक है। बी ए डी चाहे ए बी डी कैसे भी लिख लो, वो उसके सर्वांगसम तो हो गया। अब अपने को क्या सिद्ध करना है कि जो एंगल है, चाहे तो इस एंगल को 90 ले आए, चाहे इस एंगल को 90 ले आए। अब देखो कि ये हो गया, ठीक है, अब ये हो गया तो अपने संगत जो अनुपात होते हैं वो बराबर होते हैं, तो बी ए डी जो कोण होगा वो ए बी सी कोण के बराबर हो जाएगा, कोण बी ए डी बराबर हो जाएगा कोण ए बी सी के, क्योंकि संगत जो भाग हैं वो क्या होते हैं, बराबर होते हैं। ये सर्वांगसम है दोनों त्रिभुज, ये वाला त्रिभुज और ये वाला त्रिभुज सर्वांगसम है, तो ये वाले दोनों कोण क्या होंगे फिर, बराबर होंगे, बराबर होंगे। ये क्या दिया हुआ है अपने को, समांतर चतुर्भुज दिया हुआ है, तो समांतर चतुर्भुज के आसन कोणों का मान कितना होता है, 180। तो बी ए डी कोण बी ए डी प्लस कोण ए बी सी, इन दोनों का योग कितना होगा, 180, क्योंकि ये क्या है, समांतर चतुर्भुज है और समांतर चतुर्भुज के आसन कोणों का मान कितना होता है, 180 होता है। अब ये दोनों बराबर है तो अपने फिर इसको टू कोण बी ए डी भी लिख सकते हैं इक्वल टू 180, क्योंकि ये बराबर निकालें अपने, तो बी ए डी की माप फिर कितनी आ जाएगी, 180 में दो का भाग दोगे तो कितनी आ जाएगी, 90, और ये 90 आ गई, तो इसका प्रत्येक कोण कितना आ गया, 90 डिग्री, क्योंकि ये 90 है तो ये भी 90 है, जो अपने इसकी जगह ये भी लिख सकते हैं। इसी प्रकार अपने दूसरे त्रिभुज लेके भी हल कर सकते हैं। तो फिर ये क्या है, एक आयत है, और यही अपने को क्या करना था, प्रूव करना था कि यह एक आयत है। अब देखते हैं तीसरा क्वेश्चन, क्या दे रखा है तीसरा क्वेश्चन कि दर्शाइए कि यदि एक चतुर्भुज के विकर्ण परस्पर समकोण पर समद्विभाजित करते हैं तो वह एक सम चतुर्भुज है। अपने देखो पहले वो बनाते हैं चतुर्भुज, बना लिया ए बी सी डी, इसके विकर्ण परस्पर समद्विभाजित करते हैं। ये अपने को दे रखा है कि इसकी विकर्ण समद्विभाजित करते हैं, अपने को तो सिद्ध करना है कि यह क्या है, एक सम चतुर्भुज है। तो इसको भी सिद्ध करने के लिए पहले अपने को सर्वांग सम सिद्ध करना होता है, जैसे अपने पिछले क्वेश्चनों से करते आ रहे हैं। अपने कोई भी दो त्रिभुज ले लो, जैसे ए ओ बी ले लो और ए ओ डी ले लिया। ये दो त्रिभुज बाकी फिर उसी प्रकार अपने सीधा लिख दें, कोई भी दो त्रिभुज ले लेते हैं एक बार, ठीक है? अपने त्रिभुज ले लिया ए ओ बी और दूसरा त्रिभुज ले लिया ए ओ डी। अब देखो, इसने ये तो दे ही रखा है कि ये क्या करते हैं, समद्विभाजित करते हैं। तो समद्विभाजित का अर्थ क्या होता है कि इतना भाग इस भाग के बराबर होगा, ये भाग इस भाग के बराबर होगा। तो ओ बी बराबर ओ डी अपने लिख सकते हो कि दिया है, चाहे लिख देना कि विकिरण परस्पर समद्विभाजित करते हैं, ठीक है। अब समकोण पर करते हैं, एक बात और देखो, समकोण पर करते हैं तो जो कोण है ए ओ बी और ए ओ डी दोनों बराबर होंगे, क्यों? दोनों ही क्या होंगे? 90 डिग्री। ए ओ बी कोण ए ओ डी बराबर है क्योंकि ये दोनों क्या है? 90 डिग्री है, प्रत्येक समकोण है, कैसे भी लिख सकते हो आप। और ए ओ ए ओ, इस इस त्रिभुज में भी ए ओ आ रही है और इस त्रिभुज में भी ए ओ आ रही है, तो ए ओ बराबर है ए ओ के। कौन सी भुजा आ गई? ये वाली उभयनिष्ठ भुजा। ये कौन सी भुजा होगी? उभयनिष्ठ भुजा। तो फिर त्रिभुज ए ओ बी क्या होंगे? सर्वांगसम होंगे। कौन से नियम से? एस एस नियम से, क्योंकि एस ए एस नियम से, एस ए एस नियम से ये ए ओ बी, चाहे आर एच एस नियम भी कह सकते हैं क्योंकि 90 डिग्री है। तो ए ओ बी त्रिभुज ए ओ डी के क्या है? सर्वांगसम है। सर्वांगसम है तो फिर ए बी बराबर ए डी होगा। क्यों होगा? संगत भाग बराबर होते हैं। ए बी बराबर ए डी क्योंकि संगत भाग बराबर होते हैं, संगत भाग बराबर होते हैं। ये तो अपने लिए थे ये दो त्रिभुज। अब अपने ये दो त्रिभुज लें, इसी प्रकार, इसी प्रकार त्रिभुज ए ओ बी और त्रिभुज B O C, A O B और बी ओ सी को हल करोगे, ये 90, ये उभयनिष्ठ भुजा, ये वाले विकिरण बराबर दिए हैं। इसी प्रकार यहां से फिर कौन सी भुजा बराबर आ जाएगी? ए बी बराबर बी सी। क्या आ जाएगी? ए बी बराबर बी सी। फिर इसी प्रकार, फिर इसी प्रकार वापिस से अब अपने पहले ये दोनों ले लिए, ये ले लिए, अब इन दोनों को ले लो, त्रिभुज बी ओ सी और त्रिभुज सी ओ डी। त्रिभुज सी ओ डी में फिर कौन सी भुजा बराबर आ जाएगी? बी सी बराबर डी सी। समीकरण नंबर ये, इसको एक दे दो, इसको दो दे दो, इसको तीन दे दो। अब देखो इक्वेशन एक दो तीन से क्या है? ए बी बराबर ए डी, ए बी बराबर ए डी। यहां से ए बी बराबर बी सी है तो इसके बराबर भी बी सी होगा, बी सी बराबर डी सी है तो इसके बराबर भी डी सी आएगा। तो चारों भुजाएं क्या आ गई? बराबर आ गई। अपने को क्या प्रूव करना था? यही प्रूव करना था कि समचतुर्भुज है तो उसकी चारों भुजाएं क्या होंगी? बराबर होंगी, तो ही तो फिर वो समचतुर्भुज होगा। तो ये अपना कि यह दिया गया जो चतुर्भुज है वो क्या है? समचतुर्भुज है। कुछ भी नहीं किया, कुछ भी औखा नहीं था, बिल्कुल ही सौखा सा क्वेश्चन था। आपको सब कुछ दिया हुआ है, बस उसको थोड़ा सा हल करने का तरीका आपको समझ में आ गया तो क्वेश्चन आपका हल हो गया। तो आपका ये आठ पॉइंट एक का जो एक भाग है पूरा हुआ, आगे का जो भाग है वो अपने अगली वीडियो में करेंगे। धन्यवाद।